दोस्तों कल मैं गया Empress Computers Store में और वहाँ पे मैं मिला Abdul Rashid Sir से, जिनका काफ़ी बड़ा चैनल है, आप लोग जानते होंगे the budget Indian gamer. उन्होंने लिटरली मुझे शॉक कर दिया। इसके बारे में हम थोड़ा आगे बात करेंगे, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। और हाँ, ये चीज़ भी मैं वहाँ पे जीता था और ये चीज़ मुझे कैसे मिली, इसके पीछे की क्या कहानी है, उसके बारे में भी हम थोड़ा आगे बात करेंगे। और बेसिकली यहाँ पे एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था nvidia के द्वारा और ये जो इवेंट था ये Empress Computers Store में ऑर्गेनाइज किया गया था और इस वाले इवेंट को कोई भी अटेंड कर सकता था, वहाँ पे किसी भी तरह की रिस्ट्रिक्शन नहीं थी। और जैसे ही मैं Empress Computers Store में एंटर किया, लिटरली मैं बता रहा हूँ, एक्सपीरियंस एकदम ऑसम था। हम लोग इसलिए यहाँ पे इनवाइट किए गए थे जो कि लेटेस्ट हार्डवेयर जो कि nvidia ने लॉन्च किए थे उसको हम लोग मतलब एक्सपीरियंस कर सकें, टेस्ट कर सकें। और यहाँ पे हम लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा कंप्यूटर्स भी रखे गए थे, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, अ, मतलब एक टेबल थी, आप लोग यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे होंगे। इसके बाद यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन थी पीसीज की वो बहुत ज़्यादा हाई एंड थी, जैसे कि मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दे रहा हूँ, आप लोग स्क्रीन पॉज करके एक बार देख लीजिएगा। और यहाँ पे जो चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी वो ये चीज़ थी कि खाली एक या दो गेम ही खाली इंस्टॉल किए गए थे। जैसे कि जो पहला वाला जो पीसी था उसमें खाली वैलोरेंट था और दूसरा वाले पीसी में हमको साइबरपंक 2027 मिला था, थर्ड वाले पीसी में हमको सीओडी मॉडर्न वॉरफेयर और फोर्थ वाले पीसी में फॉर्जा हॉरिजन 5 मिला था। और कुछ देर वेट करने के बाद फाइनली मुझे एक पीसी मिल गया, बेसिकली सेकंड वाला पीसी था वो, और वहाँ पे मैंने साइबरपंक 2027 खेला। और खेलने से पहले मैंने कुछ जो ग्राफिकल, अ, सेटिंग्स होती हैं उसको मैंने मतलब चेंजेस किए थे, जैसे कि यहाँ पे रे रेसिंग मतलब ऑन कर देना। उसके बाद जो मेरा एक्सपीरियंस था बहुत ज़्यादा ऑसम था, गेम बहुत ज़्यादा स्मूथ चल रहा था, ग्राफिक्स एकदम टॉप ऑफ the notch थे। और, अ, मतलब वो लोग ने भी, जैसे कि जो Empress Computers Store वाले हैं, उन्होंने सभी कुछ एकदम टॉप ऑफ the notch यहाँ पे मैनेज किया था। जैसे कि यहाँ पे जो एर्गोनॉमिक चेयर होती है, कर्व मॉनिटर यहाँ पे लगा के दिए थे जिसमें आरजीबी लाइट्स भी थी, काफ़ी अच्छा लग रहा था। कैबिनेट्स की भी क्वालिटी एकदम, अ, मतलब टॉप ऑफ the notch थी। प्लस जो कीबोर्ड माउस, कीबोर्ड बेसिकली यहाँ पे मैकेनिकल वाली थी और जो यहाँ पे जो माउस था उसकी भी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया थी। ईयरफोन्स और जो हेडफोन थे वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी वाले थे। और हाँ, वहाँ पे मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि उनके पास एक स्नीकर भी है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि टोटल गेमिंग काफ़ी बड़ा गेमिंग चैनल है, उन्होंने भी रिसेंटली एक किसी पे वीडियो बनाई थी, तो ये भी चीज़ है उनके पास। और हाँ, एक चीज़ तो मैं मेंशन करना भूल ही गया कि ये लोग ने पी एस फाइव भी हम लोग के लिए मैनेज किया था। तो इसमें बेसिकली यहाँ पे मल्टीपल गेम्स इंस्टॉल किए थे, जैसे कि स्पाइडरमैन, माइल्स मोरालेस हो गया, या तो जी टी ए फाइव हो गया, मॉर्टल कॉम्बैट अल्टीमेट हो गया। तो यहाँ पे ये सब गेम थे, लेकिन वहाँ पे कोई भी, अ, स्टोरी बेस्ड गेम नहीं थे। जैसे कि मैं वहाँ पे अनचार्टेड 4 खेलना चाहता था पर वो मुझे खेलने को नहीं मिला। इसके बाद यहाँ पे, अ, जो स्टोर था वहाँ पे ज़्यादा रश नहीं था, खाली 20 से 25 लोग आए हुए थे और एक्सपीरियंस मेरा काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहा। और अगर मैं एम्प्लॉय की बात करूँ जो कि Empress Computers Store में थे, वो बहुत ज़्यादा बढ़िया थे। जैसे कि उनका जो बिहेवियर था, और जो अगर आपको नहीं पता है पीसी के बारे में, पीसी बिल्ड कैसे किया जाता है और कौन से कंपोनेंट्स आपके बजट के हिसाब से सही रहेंगे, तो फिर आप लोग उनसे यहाँ पे सजेशन भी ले सकते हैं। इसके बाद जो इवेंट का जो टाइमिंग था वो ग्यारह से तीन बजे तक की था। और जब मैं अपना मतलब घर से बाहर निकल रहा था तो इसके बाद मैंने सोचा था कि हाँ मुझे कुछ खाने के लिए रख लेना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि कुछ खाने को भी मिलेगा। लेकिन एम्प्रेस कंप्यूटर्स वालों ने ये भी चीज़ हम लोग के लिए मैनेज करी थी कि हम लोग को एक full size Domino's pizza plus one glass of cold drink भी दी थी, जो चीज़ मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं की थी। और हाँ ये सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट था, तो मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहा। और जैसे कि मैंने कहा कि एक ये स्टोर है, तो फिर आप यहाँ से कुछ भी बाय कर सकते हैं, जैसे कि सी पी यू, जी पी यू, या तो यहाँ पे पेरिफेरल्स हो गए, एनीथिंग जो कि मतलब एक पीसी से रिलेटेड होती है। और जो इंफ्रास्ट्रक्चर था इस वाले स्टोर का वो भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा था, और जो प्राइसेस थे वो भी काफ़ी ज़्यादा सही थे, मतलब रीजनेबल प्राइस पे ये लोग यहाँ पे चीज़ें यहाँ पे सेल कर रहे हैं, जैसे कि याली के लिए आप लोग खुद ही देख सकते हैं।
इसको बाय करना है।
हाँ।
ये कहाँ के साथ कंपेटेबल है? पीएस के साथ या कंप्यूटर के साथ?
ये लिखा है P S three Android और पीसी तीनों।
P S अच्छा सबके साथ कंपेटेबल है। एक्सबॉक्स के साथ नहीं है। Three thousand rupees जी काफ़ी अच्छे प्राइस हैं आपके।
twelve hundred हाँ।
बेसिकली जो फुल एड्रेस है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे, जो कि Abdul Rashid Sir है। तो बेसिकली इस वाले प्रोडक्ट पे हम इसके बाद आएंगे। तो ये बेसिकली यहाँ पे चीफ गेस्ट थे इस वाले इवेंट के, और nvidia की टीम भी आई हुई थी, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं। और जब मैं फर्स्ट टाइम मिला Abdul Rashid Sir से, बिलीव मी, इनका नेचर बहुत ज़्यादा बढ़िया है, very very down to earth. और जैसे कि हम लोग जानते हैं कि इनके लैक्स ऑफ सब्सक्राइबर्स हैं यूट्यूब पे, लेकिन फिर भी जो इनका टॉकिंग स्टाइल था, एवरीथिंग एकदम ग्रेट था, और ये काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली नेचर है। और अगर आपने इनका चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज़रूर से आके कर दीजिएगा। और जैसे ही मैंने इनसे कहा कि मेरा एक यूट्यूब चैनल है Technology Secrets नाम से, तो इन्होंने मुझसे कहा कि हाँ मैं आपको जानता हूँ, और फिर इन्होंने मेरे चैनल को सर्च किया और वही टाइम मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। तो इतने बड़े क्रिएटर ने जब मेरे चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर दिया है, तो आप लोग किस चीज़ का वेट कर रहे हैं, जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, तो फिर यहाँ पे ये सब चीज़ें जब खत्म हो गई तो एक Q and A section held हुआ एक डिफरेंट रूम में। तो बेसिकली यहाँ पे nvidia के जो ऑफिशियल थे, जो टीम थी, उन्होंने हम लोग को काफ़ी ज़्यादा एक यूजफुल इंफॉर्मेशन दी graphic card, cooling system, latency और लाइव स्ट्रीम, इन सब के बारे में। और ये सब इंफॉर्मेशन के बाद हम लोग का क्यू एंड ए सेक्शन हुआ। तो ये बेसिकली यहाँ पे इसलिए held किया गया था ताकि हम लोग को गिव अवे किया जा सके, कुछ प्रोडक्ट यहाँ पे दिए जा सके। तो बेसिकली जो भी सही आंसर देगा उसको प्रोडक्ट मिल जाएगा, जाहिर सी बात है। तो जैसे कि मैंने भी एक सही आंसर दिया था air cooling system versus liquid cooling system के बारे में, बाकी और लोगों ने भी सही आंसर दिए थे, लेकिन उनका आंसर थोड़ा सा अप डाउन था, लेकिन मेरा एकदम परफेक्ट आंसर उनको लगा। तो ये चीज़ उन्होंने मुझे दे दी और लिटरली ये चीज़ मैंने अभी तक खोल के नहीं देखी, मैं आपके सामने इसको खोलना चाहता था। तो चलिए इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो बेसिकली ये एक गीगाबाइट का काइंड ऑफ लोगो है, जो कि इसकी बिल्ड काफ़ी ज़्यादा एक सॉफ्ट मटेरियल से, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है पीवीसी मटेरियल और not for sale only give away purpose. Okay, तो फिर यहाँ पे ये रहा मेरा पूरा एक्सपीरियंस। मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा ग्रेट था। तो I hope कि आपको ये वाला वीडियो पसंद आएगा। और मैं बेसिकली Abdul Rashid Sir से ही मिलने गया था, तो I hope कि आपको ये वाला वीडियो पसंद आएगा। तो वीडियो को एक लाइक जो कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जो कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, टाटा बाय बाय।